हे दोस्तों अगर आप भी जाना चाहते हैं कि आप टीपो सुल्तान स्वागत करता हूं आप सभी का यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर दीजिए और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और सेर कर दीजिए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो सबसे पहले गूगल ब्राउजर पर आजाईए और स्मे टाइब कर लिजिए BASER Board of Secondary Education राज्तान और येंडर कर लिजिए जिसे आप क्लिक करोगे BASER पर तो यहां पर Board of Secondary Education राज्तान अजमेर आ जाएगा तो यहां पर आपको क्लिक करना है है क्लिक करते हैं आपको यह सेकंड एजुकेसन माधिव सिक्साबोर रास्तान की वेबसाइट कुल जाएगी इसके अंदर आपको यह नीचे मिलेगा ऑनलाइन फॉलिंग पोर्टल फॉर्ट प्लास एट इस पर क्लिक कर लेना है तो यह आपको एक नई वेबसाइट पर ले ज नहीं बड़ी हुई है तो यहाँ पर जैसे आप लोगिन एडी और पास्वर्ट डालोगे पहली बार कर रहे हो तो इसमें इस तरह से प्रोफाइल खुल जाएगी वो प्रोफाइल पूरी बढ़ लेनी है आपको प्रोफाइल बढ़ने के बाद मैं उसको सेव कर लेना है त इसको मैं बैक कर लिता हूं अगर कोई अपडेट करना हो तो यहां से अपडेट कर सकते हैं ए हम लिकाह हुआ है क्लास 8th एक्जामिसां 2019 को यहां पर क्लिक कर लिजीए फिर यहां पर आपको मिलेगा Fill Examism Forum अगर आपको नया 8 Class का Form बढ़ना है तो यहां पर क्लिक करना है उसके बाद में यहां पर Student का नाम आएगा माता का नाम आएगा पिता का नाम आएगा और फिर जो आपने photo और sign scan करेंगे रखे हैं वो यहां पर जोड़ेंगे और process पर क्लिक करेंगे तो मैं यह जल्दी से गल लेता हूँ आप इसको करके आगे बढ़ जाएए नाम माता का नाम और पिता का नाम लिखने एक बाद में यहां से choose photo पर photo पर क्लिक करना है और आपके photo जहां पर भी पड़े हैं वो photo जहां पर scan किये हैं आपने जैसे मेरा यह pictures में पड़ा है folder 8 class photo और sign इसको मैं double क्लिक करके open कर लेता हूँ और इसमें जो भी आपको photo जो जोड़ना है वो इसमें से जोड लीजिए और ok कर लीजिए उसके बाद मैं sign यहां पर upload करने हैं तो choose photo में जाकर यहां पर sign को भी select कर लीजिए और ok कर लीजिए उसके बाद proceed पर click कर लीजिए photo और sign लगने के बाद मैं आपको नीचे आजाना यहां पर यहां पर scholar registered कर मांग यानि ऐसा number डालना है ऊक के बाद मैं यहां पर और सा बट्र पन कर आई-डी हैह आपके पास में बच्चे की तो यहां पर डालना है वरना इसमेना इसमें आप language और आउसम हे सालाव धर्षमिया नहीं आपके पास में तो इसको छोड़े सकते हैं अगर आपके बास में इससाला दर्पन की ID नहीं है, शुलेंट की तो यहाँ पर इसको ब्लेंक भी चोड़ सकते हैं, उसके बाद में आप विध्यार्ति कणाव, महाताग्नाव, पिताग्नाव चैक कर देजीए, यहाँ पर जनमतारिक डालनी है. इसके बाद में यहां ऑटोमेटिक जनम्तिती सब्दों में आ जाएगी फिर यहां पर सब्चेट चुनना है सब्चेट अलड़ी इसमें चुड़े हुए हैं आपको बस इसमें तर्थिय बासा थर्ड लेंग्वेज को चुनना होगा जैसे यहां पर अभी मैं हमारी जो कि बरकार की विकलांकता है अगर ब्लाइन है तो ब्लाइन पर क्लिक करना है य्कि से बरकार की अपंता है Problem करनी है कुश हिधा जो करना है अगर नहीं है फिर इस्टेट और गाओं का नाम चुन लिजिए और डिस्टिक्ट चुन लिजिए फिर फिर फिन कोड नमबर चुन लिजिए उसके बाद में स्टूडेंट के पेरेंट्स के आमादापिता के नमबर यहां से डाल दीजिए पूरा फॉर्म बढ़ने के बाद मैं लास्ट में इसको प्रोसेट कर लिजिए प्रोसेट होते ही आपको यहां पर एक कैनिटेट रिकॉर्स सेव का ओक्षन आजाएगा और से ओके कर लेना है इसको इस परकार हमने यह पूरा एक फॉर्म बढ़ दिया है अगर आपको इस चेकल लिस्ट ओक्षन आएगा उसपह कर लेना है और जो आपने इस फॉर्म बढ़़ा होत यहां पर आपको नाम दिखाए लिएगा अगर आपको फिंटाउट निकालना है लिए प्लिएहां परॉसीट निकालके लिए कर सकते हैं तो यहां पर मैं आभी क्लिक कर लेता हू अगर आपको सभी फॉर्म जो बरे हुआ हैं सबको अगर पिंट आउट निकाल के चेक करने हैं तो इनके सब पे आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद में आपको आजाना है पिंट पे क्लिक करना होगा अगर आपके आपके पिंटर जुड़ा हुआ है तो यहां पे पर उस फॉरम का प्रिगा देगा Aah पर करने सो हमई निकलएगा उ आपके पास पींटर नहीं है तो उसको सेव कर सकते हम पिडियो के रूप में यहां पर चैन्च पर क्लिक करना है चैन्च पर कइन needs a video पर क्लिक करना है और यहां से इसको सेव करने ना है से पर जैसे क्लिक करोगे बॉक्स आजएगा जहां पर इसको सेव करना चाहते हो सेव पर क्लिक कर लो और यहीं पर सेव कर लेता हूं कोई नाम देकर और सेव कर लेना है उसको बाद में आप पिंट आउट निकलवा सकते हो तो किसी computer center पे जाकर आपके पास pinder है तो वहां से आप pin निगाल सकते हों अब मैं back option टे क्लिक कर लेता हूं बैक आ जाते हैं तो first option तो यह था नया form बनने का दूसरा option था पिंट checklist अगर चेक लिस्ट निकाल का अगर सभी information सही है तो यहां से इसको check कर लेना है अगर इसमें कोई चेक करने में अगर कोई problem दिखती है नाम में पिता के नाम में किसी बरकार की problem होती है तो आप update exam form में जाकर इसको सही कर सकते हैं जैसे आप update पे click करते हो तो यहां पे list खुल जाएगी जो आपने form बरे हैं यहां पे जिस form में आपने गलती पाई है उस form को एक बार 100 form पे click क कर लेना है क्लिक करते हैं वो फॉर्म खुल जाएगा और में जिस किसी में भी अगर कोई problem हो अगर साला ऐसा नंबर में नाम में पिता के नाम में किसी बरकार के अगर समस्या हो तो उसको सुदार करके यहां पे इसको फ्रॉसीड कर लेना है तो अभी मेरा यह सबी इन्फो इसको फोटो और साइन में कोई problem है तो एक बार उस student को यहां से डिलीट करना पड़ेगा जिसे में यहां से इस option पर क्लिक करके इसको फ्रॉसीड करना पड़ेगा तो वो उटोमेटिक की जो नाम आपने स्लेट किया है वो डिलीट हो जाएगा उसके बाद में उसको वापी करने के जरूत नहीं पड़ेगी अगर कोई problem है तो इसको update exam form पर क्लिक करके सभी इसकोल के सभी form बढ़ने के बाद में आप इन सभी form को लोग कर सकते हो लोग करने के बाद में यह जो भी आपने form लोग किये हैं उसमें किसी वरगार का कोई भी चेंजज नहीं होगा की और इंगलिश निकाल देनी है और उसके बाद में जब आपका ये चला नगरा जमा हो जाता है बैंक में उसके बाद में प्रिंट एपरूर करेंटर फॉर्म की एक एक परती निकाल देनी है अगर आपको इस वीडियो में किसी बरगार की प्रॉलम आती है कुछ चीज समझ म नहीं आई है तो आप निच्छे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकते हैं अगर वीडियो बसंद रही हो तो उसको लाइक कीजिए और अपने जितने भी स्कूल है या दोस्त है उनको ये वीडियो शेयर कीजिए जिनको उनको भी ये जो एट क्लास है ट क्लिक करके सको नोटिफाई कर लीजिए वीडियो देखने के लिए आप बहुत बहुत धन्यवाद झाल